हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम जो है अंकित अंकित विथ रोजगार की एक पीली बुक से जो है Geography की मैराथन देखेंगे, ठीक है। Geography की क्या देखेंगे, मैराथन क्लास, ठीक। बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन है जो यूपी ट्रिपल एस सी दो हज़ार UP triple S C दो हज़ार इक्कीस पेट में जो जितने भी क्वेश्चन आए हैं उसमें सब मैंने ऐड किया है, ठीक है, सभी ऐड हैं इसमें, ठीक। चलिए आइए थोड़ा सा थियरी वाला देख लेते हैं पोर्शन जो है, कुछ जो हमारे इंपॉर्टेंट है चार पांच क्वेश्चन मतलब थियरी से बेस्ड है। जैसे जोग, जोग हमारा क्या है, जलप्रपात है, ठीक। जोग जलप्रपात किस नदी पे है, तो जोग जलप्रपात हमारा किस नदी पे है, शरावती नदी पे। शरावती नदी कहाँ पे बहती है, तो कर्नाटक में, याद रखेंगे ना आप लोग। जोग जलप्रपात कहाँ पे हमारा, शरावती नदी कहाँ पे, कर्नाटक में, याद रखेंगे आप लोग। जोग जोग जलप्रपात शरावती नदी कर्नाटक में। चुलिया, चा से चुलिया होता है, चा से चंबल, चा से चुलिया, चा से चंबल। चुलिया जलप्रपात पूछता है, चुलिया जलप्रपात किस पे है, तो चंबल नदी पे है, ठीक है। चंबल नदी, चंबल नदी कहाँ पे है, राजस्थान में, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बताइए। नेक्स्ट हमारा हुंड्रू, हुंड्रू जलप्रपात, हुंड्रू रा में रू आ रहा है कि नहीं, तो स्टार्टिंग भी स्व, रा के जैसे स्वर्ण रेखा नदी, हुंड्रू स्वर्ण रेखा, हुंड्रू जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी हमारी कहाँ स्वर्ण रेखा नदी पड़ती है, तो झारखंड में पड़ती है, ठीक है। कहाँ पे, झारखंड में, याद हो गया कि नहीं। जोग, जोग शरावती नदी कर्नाटक में, चुलिया जलप्रपात चंबल नदी कहाँ पे है, राजस्थान में, ठीक। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को क्या किया करिए, सब्सक्राइब किया करिए, ठीक है। इस समय आप लोगों के सपोर्ट से काफ़ी व्यूज आ रहे हैं, तो आज मैं टारगेट बनाया हूँ, ठीक है। आज हमारा टारगेट है कि कम से कम जो है आप लोग पाँच सौ सब्सक्राइबर कर दीजिए, ठीक है। आज मैं आप लोगों को टारगेट देता हूँ पाँच सौ सब्सक्राइबर करना है, ठीक। चलिए यही चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हम लोगों का कौन सा है, हुन धुआंधार जलप्रपात। धुआंधार एक किस पे है, धुआंधार तो नर्मदा नदी पे है। किस नदी पे है धुआंधार जलप्रपात, तो नर्मदा नदी पे, याद रहेगा ना किस किस पे है, तो धुआंधार जलप्रपात हमारा नर्मदा नदी पे है, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। हुंड्रू जलप्रपात, हुंड्रू स्वर्ण रेखा, धुआंधार, नर्मदा नदी, डू डुमा, डुडुमा जलप्रपात कहाँ है, मच मचकुंडम उड़ीसा में। कहाँ है, मचकुंडम उड़ीसा में। किस डुडुमा जलप्रपात कहाँ है, मचकुंडम, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला हमारा, क्या बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डुडुमा जलप्रपात कहाँ है, मचकुंडम उड़ीसा में, ठीक है, मचकुंडम उड़ीसा में, ठीक। चलिए नेक्स्ट, साडनी, साडनी शंख नदी, शंख नदी कहाँ है, झारखंड में, ठीक। साडनी, सा से साडनी, सा से शंख, सा से साडनी, सा से शंख होता है, ठीक, याद रखेंगे। साडनी जलप्रपात, शंख नदी झारखंड। शिव समुद्रम, ये तो बहुत आसान है, बहुत बार पूछा है, सभी एग्जाम में पूछता है ये भी। कौन सा शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पे, कावेरी नदी पे। कावेरी नदी कहाँ, कर्नाटक में, ठीक है। दूध सागर जो है मांडवी नदी गोवा में, ठीक है। दूध सागर मांडवी नदी गोवा में है। दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी गोवा में, याद रखेंगे ना आप लोग। दूध सागर कहाँ पे है? दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी कहाँ पे? गोवा में, ठीक। चलिए, गोवा की राजधानी पता ही सबको कहाँ है, पणजी है, ठीक। गोकाक, गोकक, कभी कभी कहीं गोकक लिखा रहता, गोकक प्रपात, तो ये हमारा कहाँ पे? झारखंड में है, सॉरी घाट प्रभा में है, कर्नाटक में है, ठीक है। घाट प्रभा और कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारे कुंचिकल, एक कुंचिकल जलप्रपात है। वराही नदी कहाँ पे है? वराही नदी कर्नाटक में, याद रखेंगे ना, वराही नदी कहाँ पे है? कर्नाटक में। दसम, दसम जलप्रपात हमारा कहाँ? कांची नदी झारखंड में, कहाँ पे है? कांची नदी झारखंड में, ठीक। चलिए आइए चचई, चचाई जलप्रपात तो बीहड़, बीहड़ नदी मध्य प्रदेश में, ठीक है। चचाई कहाँ पे? बीहड़ नदी कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। चित्रकूट जलप्रपात इंद्रावती नदी छत्तीसगढ़ में, ठीक। इंद्रावती नदी छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में एक तिरपनवा, तिरपनवा जो हमारा क्या बना है? टाइगर रिजर्व बना है, ठीक है। गुरु घासीदास, गुरु घासीदास वो भी हमारा कहाँ? छत्तीसगढ़ में, ठीक। चलिए भारत में बहुउद्देशीय परियोजना, कुछ परियोजनाएं हैं उनके बारे में आइए देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम क्या करते हैं अपना क्वेश्चन को क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ठीक। जैसे भाखड़ा नागल परियोजना, भाखड़ा नागल परियोजना किस नदी पे? तो सतलज नदी पे, कहाँ पे है? पंजाब में, ठीक। इसी तरह से हमारा नेक्स्ट क्या है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना, वो भी सतलज नदी पे ही है, और कहाँ पे है? राजस्थान में है, ठीक। सलाल परियोजना बगलिहार, सलाल बगलिहार दुलहस्ती, सलाल बगलिहार दुलहस्ती, ये सब हमारी किस नदी पे है? चिनाब नदी पे है, ठीक है। चिनाब नदी कहाँ पे? जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में। स्वर्ण रेखा परियोजना अभी मैंने बताया था किस नदी पे है? स्वर्ण, स्वर्ण रेखा नदी झारखंड में। हुंडरू इसी पे, इसी नदी पे क्या है? हुंडरू जलप्रपात हमारा स्वर्ण रेखा नदी पे कौन सा? हुंडरू। शिव समुद्रम, शिव समुद्रम परियोजना भी है और शिव समुद्रम जलप्रपात भी है, किस नदी पे? कावेरी नदी कर्नाटक में, याद रखेंगे ना आप लोग। चलिए चलते हैं मेट्टूर बांध, मेट्टूर बांध हमारा किस नदी पे है? तो कावेरी नदी पे है और तमिलनाडु में, याद रहेगा ना किस नदी पे? तमिलनाडु में है, कावेरी नदी पे, ठीक। आइए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन जो हमारे UP triple S C PET 2022 में पूछे गए क्वेश्चन हैं, उनको आप लोगों को दिखाते हैं, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन है सलाल पन बिजली परियोजना, सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पे स्थित है? सलाल बिन, बिन सलाल पन बिजली परियोजना हमारी किस नदी पे? चेनाब नदी। यूपी ट्रिपल एस सी 2000 का है पेट में पूछा गया क्वेश्चन, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप लोग देख लीजिए कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो इस पे कौन कौन सी? सलाल हो गई, दुलहस्ती, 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 सलाल, दुलहस्ती और कौन सी है? सलाल, दुलहस्ती और कौन सी है? उरी, उरी परियोजना हमारी किस नदी पे है? तो झेलम नदी पे है, ठीक है। झेलम नदी पे कौन सी परियोजना? उरी है, ठीक। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग। अगला question, question number two, question number, Rajasthan के खेतड़ी परियोजना किसके, राजस्थान के खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? बताइए। राजस्थान का जो खेतड़ी परियोजना है वह किसके लिए जो है प्रसिद्ध है? बताइए। जस्ता के लिए, तांबा के लिए, इस्पात के लिए या एल्यूमिनियम के लिए? तो किसके लिए है? तो तांबा के लिए। तांबा के लिए राजस्थान का खेतड़ी क्या है? तांबे के लिए जाना जाता है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड। ये भी यूपी ट्रिपल दस क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं यूपी ट्रिपल एस सी में। आज इंडियन Geography है, फिर हम क्या करेंगे, वर्ल्ड Geography को भी देखेंगे, ठीक। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, बताइए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो ये असम में है, ठीक है। एक सिंह गैंडे के लिए, एक सिंह वाले गैंडे के लिए जाना जाता है, एक सिंह वाले गैंडे के लिए क्या किया जाता है? जाना जाता है, ठीक। और यहाँ पे कौन सा है बताइए, कौन सा नेशनल पार्क है? मध्य प्रदेश में कौन है? कान्हा है, पन्ना है, ठीक है। कान्हा, पन्ना और कौन सा बताइए? कान्हा, पन्ना हमारे ये हैं, ठीक है। बांधवगढ़, ये सब हमारे कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में। अब यहाँ पे कौन से हैं? पश्चिम बंगाल में बताइए, पश्चिम बंगाल का नेशनल पार्क कौन सा है? सुंदरवन नेशनल पार्क है, ठीक, ठीक है, सुंदरवन नेशनल पार्क। ये हमारे कहाँ पे है? एशिया, कौन से? बंगाल टाइगर के लिए जाने जाते हैं, ठीक है, बंगाल टाइगर के लिए, ठीक है, बंगाल टाइगर के लिए जाने जाते हैं, ठीक। चलिए ऐसे चलते हैं question number four. Question number four बताइए आप, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालयी नदी तंत्र की नदियां हैं? हिमालयी नदी तंत्र की, हिमालयी नदी तंत्र का मतलब जो हिमालय से क्या करती हैं, जिनका उद्गम है, ठीक है। कौन कौन सी? गंगा नदी का उद्गम कहाँ से? हिमालय के गंगोत्री से, याद रहेगा ना। गोदावरी का कहाँ है? तो गोदावरी का कहाँ है? त्र्यंब त्र्यंबकम पहाड़ी कहाँ से है? त्र्यंबकम पहाड़ी कहाँ से? नासिक से है, नासिक से है, ठीक है, नासिक महाराष्ट्र से, याद रखेंगे। ब्रह्मपुत्र का भी कहाँ पे हमारा? कैलाश के मानसरोवर से, कैलाश के, कैलाश पर्वत के मानसरोवर से ये भी हमारा निकलता है। तो कौन कौन सी? कावेरी हमारी ब्रह्मगिरी पहाड़ी से, तो हमारा कौन सा फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और फोर्थ नहीं है, बाकी हमारे कौन से थर्ड और सेकंड है। तो किस ऑप्शन में है? आइए देखते हैं किस ऑप्शन में है। बीच में आप लोगों को कुछ क्वेश्चन आ गए हैं, इसको देख लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। तो इसका कौन सा हो जाएगा, पहले आप लोग ये देख लीजिए। तो इसका कौन सा सही हो जाएगा? फर्स्ट एंड थर्ड, ठीक है, first and third is the right answer, ठीक, first and third is the right answer. चलिए आइए आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, कुछ क्वेश्चन हमारे हैं। दामोदर घाटी परियोजना, अब परियोजना के बारे में आइए थोड़ा सा दिखा देते हैं बीच बीच में, ताकि आप लोग याद, बीच बीच में आप लोगों को याद भी कराते चलेंगे, ठीक है। दामोदर नदी, ठीक है, कहाँ पे है, कहाँ पे है बताइए? झारखंड पश्चिम बंगाल में, झारखंड और पश्चिम बंगाल दोनों में याद रखेंगे, ठीक है।
सरदार सरोवर परियोजना कहाँ पे है? तो ये नर्मदा नदी कहाँ पे है? गुजरात में। सरदार सरोवर कहाँ पे? नर्मदा गुजरात में। दुलहस्ती अभी मैंने बताया था चीना, दुलहस्ती, बगलिहार, सलाल तीन एक ही नदी पे हैं। दुलहस्ती इस पे कौन कौन से? दुलहस्ती, दुलहस्ती और एक कौन है? सलाल है, ठीक। सलाल, दुलहस्ती, सलाल और दुलहस्ती, सलाल और बगलिहार, ये तीनों हमारे किस पे हैं? तो ये हमारी चेनाब नदी पे, याद रहेगा ना, चेनाब नदी जम्मू कश्मीर में, याद रखें। अलमाटी बांध कृष्णा नदी, अलमट्टी बांध जो है कृष्णा नदी कहाँ पे है? कहाँ पे? कर्नाटक में। अलमट्टी बांध कृष्णा नदी कर्नाटक में। मयूराक्षी, अगला कौन सा? मयूराक्षी परियोजना, मयूराक्षी परियोजना कहाँ पे है? ये मयूराक्षी नदी पश्चिम बंगाल, मयूर मयूराक्षी परियोजना मयूराक्षी नदी पश्चिम बंगाल में, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट हमारा कौन सा? टिहरी बांध, टिहरी बांध परियोजना किस पे? भागीरथी नदी है, किस पे? उत्तराखंड में है। भागी टिहरी बांध भागीरथी नदी, नदी कौन सी है? भागीरथी है। कौन सा स्टेट है? उत्तराखंड है, ठीक है। फूलों की घाटी भी कहाँ है? यहीं पे दर्राएँ हमारी कौन कौन सी उत्तराखंड में? माना, नीति, लिपुलेख, किंगरी विंगरी, ये सब दर्रा कहाँ पे हमारा? तो उत्तराखंड में है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। अगला हमारा टिहरी हो गया। उकाई परियोजना, उकाई परियोजना किस पे? ताप्ती नदी पे, ठीक। उकाई परियोजना किस पे? तो ताप्ती नदी गुजरात में है, ठीक है। उकाई परियोजना ताप्ती नदी कहाँ पे? गुजरात में, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। अगला कौन सा? काकरापार, काकरा परियो काकरापार किस पे है? ये भी ताप्ती पे है, ठीक। इडुक्की, ये सब इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट को इसमें लिया ताकि आपको लोगों का याद हो जाए। इसी इंपॉर्टेंट में से कम से कम एक या दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना है, ठीक है। चलिए इडुक्की कहाँ पे है? तो पेरियार केरल में है, ठीक। फरक्खा परियोजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस बार हंड्रेड परसेंट पूछेगा। फरक्खा परियोजना किस नदी पे है? तो गंगा नदी पे है। कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में, याद। नागा अर्जुन, अर्जुन आ रहा तो अर्जुन कृष्ण, अर्जुन कृष्ण, ठीक है, तो कृष्णा नदी पे, याद रखेंगे कहाँ पे नागा अर्जुन परियोजना, कृष्णा नदी तेलंगाना में, ठीक है। तेलंगाना हमारा कब इसे अलग राज्य, तो दो जून 2014 को, ठीक है, दो जून 2014 को एक नया राज्य बना, उनतीसवां राज्य बना, किससे कट के बना है? तो ये हमारा आंध्र प्रदेश थे। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा परियोजना बताइए, तुंगभद्रा परियोजना, तो तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी आंध्र प्रदेश में, ठीक है, तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी आंध्र प्रदेश में, ठीक। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट। तुलबुल परियोजना, तुलबुल, तुलबुल तथा उरी परियोजना, तुलबुल और उरी दोनों किस में है? झेलम नदी पे है, ठीक है। ये तुलबुल और एक उरी परियोजना है वो जम्मू कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में उसको बोलते हैं उरी परियोजना, ठीक है। वो कहाँ पे है? दोनों झेलम नदी पे है और जम्मू कश्मीर में है, ठीक। एक बचा हमारा कौन सा? बगलिहार, दुलहस्ती, ये सब तो मैंने अभी बताया था, हमारा जम्मू कश्मीर चिनाब में, चिनाब नदी पे है, ठीक है, चिनाब या चिनाब नदी, ठीक। आइए चलते हैं अगला क्वेश्चन। अगला हमारा जो आठ हमारे क्या है, परमाणु नाभिकीय ऊर्जा केंद्र हैं, ठीक है, इनके बारे में इससे भी क्वेश्चन। तारापुर, तारापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। हमारा क्या है? नाभिकीय ऊर्जा केंद्र है। कुंडलकुलम कहाँ पे? तमिलनाडु में। यहीं पे कलपक्कम भी है। तमिलनाडु में क्या है? कलपक्कम है। नरौरा उत्तर बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में मोस्ट इंपॉर्टेंट है नरौरा बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में। कैगा कर्नाटक में, का से कैगा, का से कर्नाटक। काकरा पार गुजरात में, काकरा पार कहाँ है? गुजरात में। जैतपुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। याद रखेंगे ना आप लोग। काकरा पार जैत जैत जैतापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। कलपक्कम तमिलनाडु में, काकरा पार गुजरात में। कैगा, कैगा कहाँ है? तो कर्नाटक में। का से कैगा, का से कर्नाटक, ना से नरौरा और बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। चलिए कुंडलकुलम कहाँ है? तमिलनाडु में, ठीक। चलिए ये आ गया हमारा अगला क्वेश्चन, जो ऑप्शन था वो तो हम लोग कर ही लिए थे। चलिए नेक्स्ट बताइए। अब देखिए अभी मैंने पूछा था नागा अर्जुन सागर बांध किस नदी पे है, पूछ दिया ना, अभी मैंने कराया था, आप लोगों को नहीं विश्वास होगा इसलिए मैंने उससे साट काट के जो बीच में लगा दिया था ताकि ये चीज़ें आप लोगों को याद कराता चलूँ और फिर आपको दिखा दूँ कि मतलब क्वेश्चन आया है इस टॉपिक से, ठीक। तो किस नदी पे है? तो ये हमारा कौन सी नदी पे है? कृष्णा नदी पे है। नागा अर्जुन सागर बांध परियोजना किस नदी पे है? तो हमारा किस नदी पे है? कृष्णा नदी पे है, ठीक है। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट अगला question, question number six. Question number six बताइए, माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई किस वर्ष किया गया की गई थी? बताइए, माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई किस वर्ष की गई थी? तो हमारा जो उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। कब की गई थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। कब चढ़ाई की गई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक। भरतपुर में स्थित, भरतपुर सबसे पहली बात है, भरतपुर पड़ता कहाँ है? तो भरतपुर हमारा जो पड़ता है राजस्थान में। कहाँ पे है? भरतपुर राजस्थान में। एक हमारा नेशनल पार्क है, पक्षी अभ्यारण्य भी है और नेशनल पार्क भी है। तो कौन सा? केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। कौन है? केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हमारा है? राजस्थान पश्चिम बंगाल में है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भिलाई, क्या हमारा भिलाई, भिलाई इस्पात संयंत्र, लौह इस्पात संयंत्र है, ये भी बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भिलाई लौह इस्पात संयंत्र कहाँ पे है बताइए? आठवां का तो हमारा दल्ली राजहरा, भिलाई छत्तीसगढ़ में दल्ली राजहरा में। देखिए क्या पूछ दिया है, ये छत्तीसगढ़ में डाय, ये नहीं, ये चीज़ नहीं पूछा कहाँ पे है, छत्तीस छत्तीसगढ़ में, ठीक है। क्या पूछा? दल्ली राजहरा, ठीक। इसलिए आप लोग याद रखा करिए उनसे रिलेटेड जो गांव है उनको भी जो, ठीक है। नौवां क्वेश्चन ये भी UPSSSC PET 2022 में इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। जोजिला और बुरजिला, जोजिला और बुरजिला कहाँ पे है बताइए? कौन सा मैच नहीं है ये पूछा। बाड़ा लाचाला दर्रा कहाँ पे है? सिप, और ये तो हंड्रेड परसेंट गलत है, उत्तर प्रदेश में है ही नहीं कोई। बाड़ा लाचाला सिप किला, थागा माना नीति लिपुलेख मैंने बताया था, ये कहाँ पे हमारा है? ये पश्चिम बंगाल ना होकर के कहाँ पे है? उत्तराखंड में, यूके में, ठीक। कहाँ पे? उत्तराखंड में, ठीक। नाथुला और जेलेपला कहाँ पे? सिक्किम में, बिल्कुल सही है। नाथुला दर्रा कहाँ हमारा? सिक्किम और कहाँ पे है? सिक्किम और कहाँ पे है? नाथुला और जेलेपला कहाँ? ना सिक्किम में, ठीक है, बिल्कुल सही है।
तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो टू और थ्री, ये हमारा जोजिला और बुर्जिला क्या जम्मू कश्मीर में है, बिल्कुल सही है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं, टू और थ्री हमारा नहीं मैच कर रहा है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर दस। अब यहाँ से हमारे क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं कौन से, मंडी परिषद 2019 में। भारत में कुल सिंचाई का 45 प्रतिशत और घरेलू पानी का भूजल रिजर्व से आता है, बताइए कितना प्रतिशत आता है, फटाक से बताइए आप लोग आंसर इसका। तो क्या हो जाएगा, 80 प्रतिशत। क्या आता है, 80 प्रतिशत क्या आता है, भूजल से आता है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से पश्चिमी घाट की सर्वोच्च शिखर कौन सी है? अनाई मुडी है, ठीक है, अनाई मुडी है। किसकी है? अन्ना मलाई पहाड़ी की, ठीक है, अन्ना मलाई पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है जो कहाँ पे पड़ती है? केरल में, ठीक है, केरल में, ठीक। छब्बीस पंचानवे मीटर की है। कितनी है? छब्बीस पंचानवे मीटर की। दूसरी कौन सी है? दोदा बेट्टा है, दोदा बेट्टा। दूसरी कौन सी है दक्षिण भारत की? दोदा बे बेट्टा ये किसकी है? नीलगिरी की पहाड़ी है, ठीक है। ये कहाँ पे पड़ती है नीलगिरी की? ये जो दोदा बेट्टा वो तमिलनाडु में पड़ती है। इसकी ऊंचाई कितनी है? छब्बीस सैंतीस मीटर की, ठीक है, छब्बीस सैंतीस मीटर की, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है? ट्वेल्व क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लघुत्तर हिमालय के पर्वत की सबसे लंबी पर्वत, मतलब लघुत्तर हिमालय, ठीक है। पहले कौन सा है? पहले कौन सा है? काराकोरम, नहीं सॉरी, वो हमसे लघुत्तर पूछा ना, पहले ट्रांस हिमालय, ट्रांस, फिर ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय, एच का मतलब हिमालय आप लोग ग्रेट हिमालय, फिर कौन सा है? लघु हिमालय, ठीक। फिर उसके बाद लघु के बाद कौन सा है? शिवालिक, ठीक है, शिवालिक, ठीक। ये हमारी क्या है, इस तरह से सीरीज है इनकी, ठीक है। तो कौन सा है इसका? लघु हिमालय का मतलब सबसे छोटा पूछा है, तो सबसे लंबी, सबसे लघुत्तर, लघुत्तर हिमालय की, इसी को ग्रेट हिमालय को बृहत हिमालय भी कहते हैं, इसी क्या कहते हैं? बृहत हिमालय, ठीक, याद रहेगा ना कौन सा हिमालय कहते हैं? बृहत हिमालय। तो इसकी जो क्या हमारी पीर पंजाल है, ठीक है। क्या लघुत्तर हिमालय पर्वत की सबसे लंबी श्रृंखला जो कौन सी है? पीर पंजाल, जो कहाँ पे पड़ती है पीर पंजाल बताइए? जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में। पीर पंजाल कहाँ पड़ती है? हिमाचल प्रदेश में। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कर रहा है देखिए, यूरेशियाई प्लेट एवं भारतीय प्लेट के टकराव पर सिकुड़न के परिणाम स्वरूप निम्न निर्मित लंबवत घाटी कौन सी है? जब सिकुड़न होती है प्लेट में के बीच में क्या होती है? सिकुड़न। जब टकराव होता है और उसके बीच क्या होती है? सिकुड़न होती है, परिणाम स्वरूप एक लंबवत घाटी बनती है, उसे कौन सी रेंज कहते हैं? रिडजस कहते हैं या क्रेटर कहते हैं या डंस कहते हैं? बताइए। तेरह का कौन सा है? तो डंस कहते हैं। क्या कहते हैं? डंस कहते हैं। इंपॉर्टेंट है सब क्वेश्चन है, देखिए पूछे गए हैं यूपी ट्रिपल एस सी के, ठीक है। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रायद्वीपीय पहाड़ी मैदान पठार का एक अनोखी ये विशेषता है, काली मिट्टी का क्षेत्र है जिसे कहते हैं। जहाँ काली मिट्टी, ये प्रायद्वीपीय भाग का पठार है, यहाँ पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। यहीं से पकड़ लीजिए काली मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है, छोटा नागपुर का पठार या दक्कन का ट्रैप या फिर जो है सिंगूर पठार। तो दक्कन ट्रैप में हमारी क्या पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक। चलिए ऐसे चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन? अन्नाई मुडी है, ठीक। कौन सी? अनाई मुडी है, ठीक है, अनाई मुडी। इसकी रेंज कितनी है? छब्बीस पंचानवे मीटर है, ठीक। कहाँ पे है ये? जो केरल में, ठीक है, केरल में, याद रखिएगा। दोदा बेट्टा कितनी है? तो छब्बीस सैंतीस मीटर की है, दूसरे क्रम की है। और ये कहाँ पड़ती है? तो तमिलनाडु में। टीएन का मतलब क्या होता है? तमिलनाडु। तो इस हिसाब से हमारा B part is the right answer, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन, इनमें से कौन सा महान हिमालय या हिमाद्री हिमालय का पर्वत शिखर नहीं है? महान हिमालय या क्या हिमाद्री पर्वत शिखर, मैंने बताया था ना अभी, ट्रांस सबसे ऊपर होता है, फिर कौन सा होता है? ट्रांस हिमालय, फिर महान हिमालय, महान हिमालय, फिर कौन सा होता है? लघु, लघु हिमालय, फिर कौन सी होती है? शिवालिक रेंज होती है। कौन सी होती है? शिवालिक, सबसे नवीनतम रेंज इसको बोलते हैं शिवालिक को, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कौन कौन से आते, कौन से नहीं आते हैं महान हिमालय के अंतर्गत बताइए। महान हिमालय mount Kanchenjunga, mount Makalu, mount Nanda Devi या माउंट नागटिब्बा, तो कौन सी नहीं आती? सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह का माउंट टिब्बा नहीं आती। कंचनजंगा इसका भाग है, ठीक है, कंचनजंगा भी इसका है, माउंट मकालू भी है, माउंट नंदा देवी है। नंदा देवी कहाँ पड़ता है? तो ये उत्तराखंड में पड़ता है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन ग्राम विकास अधिकारी दो हज़ार अट्ठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग विशेष ध्यान दिया करिए इन सब क्वेश्चनों पे। इनमें से कौन सा कम हिमालय, कौन सा कम हिमालय या हिमाचल के महत्वपूर्ण पहाड़ी रिसॉर्ट्स में से एक है, ठीक है। कम हिमालय या क्या है, हिमाचल में से एक नहीं है, बताइए। हिमाचल, ठीक है, तो चैल है, नैनीताल है, रानीखेत है या बाणासुर है, बताइए कौन सा नहीं है, कौन सी पहाड़ी नहीं है? तो सत्रह का कौन सा है? तो ए है, बाणासुर नहीं है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। वह कौन सा शिखर है, पूछ रहा वह कौन सा शिखर है, वह कौन सा पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है? तो कंचनजंगा हमारा कहाँ, सिक्किम प्लस नेपाल दोनों में पड़ता है। नंदा देवी भारत में पूर्ण रूप से कहाँ है? भारत में, ठीक है। कामेट नेपाल में, केटू भी हमारा पूर्ण रूप से भारत में नहीं पड़ता है, ठीक है। तो कौन सा हमारा इसका पार्ट हो जाएगा अट्ठारह का? B part is the right answer, जो हमारा क्या है, पूर्ण रूप से नंदा देवी उत्तराखंड में पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नंदा देवी, माउंट केटू या माउंट एवरेस्ट या नंग, नंगा पर्वत बताइए कौन सी है, बताइए जल्दी। उन्नीस का, उन्नीस का कौन सा है? तो माउंट केटू जो है काराकोरम की एक श्रृंखला है जो सबसे ऊंची इसकी चोटी कौन सी है? माउंट केटू। माउंट एवरेस्ट कितना? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस या उनचास लगभग हो गई है, ठीक है। चलिए, नंगा पर्वत हमारा जम्मू कश्मीर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? जम्मू कश्मीर में नंगा पर्वत। नंदा देवी कहाँ पड़ता है? तो उत्तराखंड में, ठीक, उत्तराखंड में। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर, बहुत बार क्वेश्चन, कितनी बार, कम से कम तीन बार इसी प्रश्न में कम से कम तीन बार आ चुका है क्वेश्चन। तो सबसे सर्वोच्च शिखर का अनाई मुडी है, ठीक है। अन्नामलाई पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है, मैंने इसे बता चुका छब्बीस पंचानवे मीटर की है। कहाँ पे पड़ती है? तो ये हमारी पूर्ण रूप से केरल में, केरल में पड़ती है, ठीक है, केरल में पड़ती है। और दोदा बेट्टा जो है कितना है? छब्बीस सैंतीस मीटर की है। कितनी है? छब्बीस सैंतीस मीटर की है। कहाँ पे पड़ती है? तो तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में स्थित है। ये क्या करती है? दोदा बेट्टा जो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, यह जो पश्चिमी घाट को और पूर्वी घाट को क्या करना, जोड़ने का काम करती है। महेंद्रगिरी हमारी उड़ीसा में पड़ती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस का बताइए। पोनमुड़ी दक्षिण भारत का एक छोटा हिल स्टेशन है। पोनमुड़ी दक्षिण भारत का एक छोटा सा हिल है और यह कहाँ पे पड़ता है बताइए, किस शहर के पास बढ़ता है बताइए किसका? तो हमारा तिरुवनंतपुरम केरल में है, याद रखिएगा। पोनमुड़ी कहाँ पे? तिरुवनंतपुरम केरल में। मदुरई कहाँ पे? तमिलनाडु में पड़ता है। मंगलौर कहाँ है? कर्नाटक में है, ठीक है, कहाँ पे है? कर्नाटक में। कोझिकोड आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश या केरल में, थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, याद हमको नहीं आ रहा कोझिकोड, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है? कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में? अराकू वैली कहाँ पड़ती है? अराकू, ये तो देखने में ही पता चल गया कि हमारा आंध्र प्रदेश में पड़ती है, ठीक है, यही नहीं है, ठीक। ज़्यादा दूर करेवास, काठमांडू, काठमांडू तो पड़ता ही है नेपाल में, तो ये भी तो उसी का हिस्सा है। भागीरथी कहाँ पे पड़ता है? उत्तराखंड में है जो, तो ये भी हमारा हिस्सा है, ठीक। तो इस हिसाब से हमारा D part is the right answer. D part हमारा क्या हो जाए? अराकू, जो हमारा अराकू घाटी कहाँ पे पड़ती है? तो आंध्र प्रदेश में पड़ती है। मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी? गारो, खासी, जयंतिया मेघालय की क्या है? पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। तो इसमें से पूछा कौन सी है? मिकिर पहाड़ी, मिकिर पहाड़ी तो हमारी कहाँ है जो? असम में पड़ती है, ठीक। शिलोंग चोटी कहाँ है? मेघालय के, सभी मेघालय के हैं, थोड़ा हिस्सा मिकिर का पहाड़ी का मेघालय में भी पड़ता है, ठीक है। तो बताइए तेईस का कौन सा सही है? तेईस का हमारा क्या है? शिलांग सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। सभी में से क्या है? शिलांग सबसे। और मेघालय की ये सब पहाड़ियाँ हैं और इसमें मेघालय एक गारो खासी जयंतिया क्या है? सबसे ज़्यादा गारो खासी, खासी पे जो है क्या होता है? सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। मानस, मानेसर जिसको बोलते हैं, मानेसर नहीं रुक जाइए, मानसीराम बोलते हैं, ठीक है, मानसीराम बोलते हैं। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भौगोलिक इतिहास के अनुसार भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? सबसे प्राचीनतम पर्वत पूछा है, तो हमारा सतपुड़ा है, नीलगिरी है, या फिर विंध्य है, या अरावली। सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो हमारी अरावली पर्वत श्रृंखला सबसे प्राचीनतम है। कहाँ पे? गुजरात कहाँ कहाँ से? गुजरात में फैली हुई है, राजस्थान में, राजस्थान, और उसके बाद राजस्थान के बाद कहाँ है? हरियाणा और दिल्ली में, ठीक, इसका विस्तार है, ठीक। रायसीना हिल्स पे ही तो बन रहा है हमारा संसद भवन। केरल में स्थित सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम बताइए। केरल में स्थित सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है? अनाईमुदी। कितनी बार बता चुका इस क्वेश्चन, चौथी बार क्वेश्चन आ चुका, मैं खुद काउंट कर रहा हूँ, इस प्रैक्टिस सेट में चौथी बार आ चुका। चलिए, और उसके बारे में मैंने कई बार डिटेल से बता दिया। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, छब्बीस का बताइए आप लोग क्या कह रहा है कि भारतीय पर्वत चोटी की सबसे ऊंचाई, चोटी की ऊंचाई सबसे कम है, इसमें किसकी ऊंचाई सबसे कम है बताइए जल्दी, तो किसकी सबसे कम है? कंचनजंगा दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, ऊंची, सबसे ऊंची चोटी। कामेट, मुकुट पर्वत या किसकी है बताइए जल्दी। इसमें सबसे छोटी ऊंचाई जो है मुकुट पर्वत की है, ठीक है, ग्राम विकास अधिकारी की है, पूछा गया है। चलिए, कंचनजंगा जो हमारा कंचनजंगा पर्वत है विश्व में तीसरी सबसे बड़ा पर्वत के बीच सीमा पर स्थित है। तो हमारा कहाँ? भारत और चीन, भारत या भारत और तिब्बत, तो क्या मारेंगे? भारत और तिब्बत मारेंगे या भारत और चीन? तो भारत और नेपाल, तो क्या हो जाएगा? भारत और नेपाल के बीच में स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 बताइए, क्वेश्चन नंबर 28 का निम्न में से किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? दार्जिलिंग की है, शिमला की है, ऊटी की है या डलहौजी की है? 28 का बताइए, तो किसकी है? ऊटी की है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं next question, question number 29, question number 29 बताइए क्या हो जाएगा? उत्तरी अंडमान का उच्चतम बिंदु, उत्तरी अंडमान का उच्चतम बिंदु 732 मीटर पर स्थित है, बताइए कौन सी चोटी है? उच्चतम बिंदु कौन? सैडल पीक है या तो हमारी कौन सी अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? सैडल पीक है। क्या है? सैडल पीक है, याद रखिएगा, सबसे ऊंची चोटी अंडमान एंड निकोबार हमारा क्या है? द्वीप समूह है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं next question, question number thirty, question number thirty है, दुनिया के सबसे बड़े क्षार नहीं है, थार है, थार रेगिस्तान है, ठीक है, थार है, ठीक, उसको सही कर लीजिएगा आप लोग, थार है रेगिस्तान जो है, थार रेगिस्तान में एक भारत, एक भारत में कहाँ स्थित है बताइए? जैसलमेर उड़ीसा, तो कहाँ है? जैसलमेर उड़ीसा है, कहाँ है? जैसलमेर। क्या दुनिया के सबसे बड़े क्षार रेगिस्तान में या थार रेगिस्तान में एक भारत में कहाँ स्थित है? तो क्या इसका ऑप्शन कच्छ का गुजरात, ठीक है, कच्छ का गुजरात, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्षार ही है, वो क्षार रेगिस्तान बोलते हैं, क्षार का जहाँ लवण ज़्यादा पाए जाते हैं, क्षारीय मृदा सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? तो हमारे या लवणीय मृदा कहाँ पाई जाती है? तो गुजरात में ही पाई जाती है। वन खंड एवं प्रमुख पर्यावरण संसाधन है, भारत का कितना भूभाग क्षेत्रफल वन क्षेत्र से घिरा हुआ बताइए?
ट्वेंटी परसेंट है, तो मेरे ख्याल से कौन सा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट हमारा भूभाग किससे घिरा, वन से घिरा हुआ है, ठीक है। अभी हमारी दो हज़ार इक्कीस की वन रिपोर्ट आई है सत्रहवें क्रम की जो है, उसमें सबसे ज़्यादा वनों की संख्या कहाँ पे है, तो मध्य प्रदेश में है। अब प्रतिशत वृद्धि में सबसे ज़्यादा कौन सा राज्य है, तो आंध्र प्रदेश, उसके बाद तेलंगाना, उसके बाद कर्नाटक है, ठीक है। सबसे कम वन कहाँ पे है, तो हरियाणा में है। ऐसे करके आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। अगला हमारा विंस विनसर का जंगल भारत के किस प्रदेश एवं केंद्र शासित प्रदेश में अवस्थित है? विनसर बताइए, थर्टी टू का विनसर, तो विनसर हमारा उत्तराखंड में है। कहाँ पे है विनसर? हमारा कहाँ है? उत्तराखंड में है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट। अगला क्वेश्चन, वन विभाग के सर्वेक्षण के मुताबिक भारत का वास्तविक वन कवर कितना है, बताइए। तो वास्तविक वन कवर हमारा इक्कीस पॉइंट फाइव फोर है। सिर्फ वन की बात किया है, वनावरण की बात नहीं किया है, ठीक है। तो उस तरह से ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स कुछ करके है, twenty four point sorry twenty six हो जा रहा है, twenty four point six seven की सिक्स फोर है, थोड़ा सा पीछे वाला डाउट है, इतना है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट है। अगला क्वेश्चन, अभी वनाकरण के बारे में मैंने पूरी रिपोर्ट को बताया है, ठीक है। भारत की किस राज्य में वन क्षेत्र, अब देखिए पूछ दिया वन क्षेत्र कहाँ पे है, तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा परसेंटेज अब वृद्धि कहाँ पे हुई है सबसे ज़्यादा, तो हमारा आंध्र प्रदेश में हुई है, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। और सबसे कम कहाँ पे है, तो परसेंटेज में कौन सा है, तो मिजोरम है। मिजोरम परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज़्यादा कहाँ है, मिजोरम है। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में क्या करा, भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है, किस प्रकार के वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है, तो भारत में सबसे ज़्यादा उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है, नम पर्णपाती वन पाए जाते हैं। चलिए थर्टी सिक्स बताइए, सीमेंट का उत्पादन करने में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, पहला है, तीसरा है, दूसरा है या चौथा है? लोअर पीसीएस री एग्जाम 2022 में पूछे गए क्वेश्चन है। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का बताइए, तो बी पार्ट कौन सा है, दूसरा है, ठीक है। कौन सा स्थान है, दूसरा है सीमेंट उत्पादन में। सबसे पहले स्थान पे कौन है, तो चाइना है। चलिए नेक्स्ट बताइए थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का बताइए, दिसंबर 2018 का उपलब्ध जानकारी के अनुसार किस राज्य में तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है? सैंतीस में बताइए, तांबा अयस्क का तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा तांबा पाया जाता है, ठीक है, राजस्थान में। चलिए नेक्स्ट बताइए थर्टी एट, वर्ष 2012 में उपलब्ध जानकारी के अनुसार विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? बॉक्साइट 2000 वर्ष 2012 की डेटा के हिसाब से, ठीक है, लोअर पीसीएस 2019 में एक पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो कौन सा है, तो ऑस्ट्रेलिया है। सबसे ज़्यादा बॉक्साइट कहाँ पे उत्पादन होता है, तो ऑस्ट्रेलिया में होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट है, वर्ष 2014 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में टिन का अग्रणीय उत्पादक राज्य है, बताइए थर्टी नाइन का, तो कौन सा है, तो चाइना है, ठीक है, चाइना है। हम आज चालीस क्वेश्चन करेंगे क्योंकि हम थियरी वाला भी पोर्शन किए हैं, ठीक है, तो चालीस क्वेश्चन करेंगे, फिर बाकी हमारे बचेंगे कितने, सौ क्वेश्चन लगभग इसमें है जो है, बाकी जो बचेंगे उसको हम लोग कल कर लेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से मैराथन आती रहेगी, लेकिन आप लोग प्रैक्टिस सेट पे भी सपोर्ट पूरा बनाइए जो, ठीक है, पर डे प्रैक्टिस सेट। अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे सुबह आठ बजे मैं अपना ये मैराथन वाली क्लास डाल दूंगा, हर एक सब्जेक्ट की छोटा छोटा करके, ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा छोटा करके मैराथन। और प्लस जो शाम को चार बजे कहिए तो प्रैक्टिस सेट कर दूँ, और प्रैक्टिस सेट पर डे जो है आप लोगों को अगर प्रैक्टिस सेट वाली वीडियो लंबी लग रही है क्योंकि उसमें मैथ भी आ जाता है, Reasoning भी आता है, सारे सब्जेक्ट उसी में कवर करवा देता हूँ पाँच पाँच मिनट, इस वजह से थोड़ा सा लंबी हो जाती है, नहीं तो सिर्फ Gs की बनना रहता तो तीस पच्चीस से तीस मिनट में वो बन जाती, ठीक है। इसलिए अगर आप लोग कहेंगे मैथ Reasoning की अलग से तो मैं उसका अलग से वीडियो बना दिया करूँगा, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बताइए आप लोग। बालाघाट का मलज खंड क्षेत्र झुंझुनू खेतड़ी सिंगना क्षेत्र के महत्वपूर्ण खनन के लिए है, बताइए कौन सा है? चालीस का, चालीस में कौन सा सही है? एक मिनट, यहीं तक हम लोग चालीस ही क्वेश्चन करेंगे आज, ठीक। तो इसमें हम लोग हो गए टिन वाला सबसे ज़्यादा उत्पादक कौन है? उनतालीस का, तो कौन है? चाइना है, ठीक। कौन सा है? चाइना है, ठीक है। इसमें बॉक्साइट उत्पादन दो हज़ार बारह की उपलब्धता के अनुसार कौन सा है? थर्टी एट में, तो हमारा कौन सा? ऑस्ट्रेलिया है, ये तो मैंने बता ही दिया था। क्वेश्चन नंबर चालीस बताइए, बालाघाट का मलज खंड क्षेत्र और झुंझुनू खेतड़ी ये कहाँ पे पड़ता है बताइए? तो ये हमारा कहाँ पे पड़ता है? तांबा के लिए जाना जाता है, ठीक है, तांबे के लिए जाना जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत मेह-, मेहनत लगती है आपको वीडियो बनाने में, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। आज मैं टारगेट बनाता हूँ पूरी रात में मुझको कम से कम पाँच सौ आप लोग क्या करिएगा सब्सक्राइब पहुँचा दीजिएगा प्लीज़, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।